हेलो गाइस, तो आप देख सकते हो कि INDIAN Navy Agniveer की तरफ से बहुत अच्छी खासी वैकेंसी निकल के आई है। करीब आपका देख सकते हो यहाँ पे करीब आपकी 1500 पोस्ट है, जो कि आपकी टेंथ और ट्वेल्थ के लिए स्टूडेंट के लिए, अगर आप टेंथ पास आउट है और ट्वेल्थ पास आउट हैं तो आपके लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है, अग्निवीर में जाने का मौका है आपके पास। और अगर आप टेंथ पास आउट है तो आप MR पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं। अगर आप ट्वेल्थ पास आउट है तो आप SSR पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। आपकी क्या इसमें क्वालिफिकेशन और डिटेल्स, कैसे एग्ज़ाम होगा आपका, कहाँ पे आपकी एग्ज़ाम ली जाएगी, कहाँ पे आपकी ट्रेनिंग होगी, कहाँ पे आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम वगैरह, आपकी रिटन एग्ज़ाम कहाँ पे ली जाएगी, आपका मेडिकल कहाँ पे होगा, आपको सारी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। तो आप वीडियो में लगातार बने रहें, आपकी एक भी जानकारी ना चूक पाए। इसके लिए मैंने आप स्टेप बाय स्टेप मैंने सारी डिटेल्स और सारी जानकारी मेडिकल स्टैंडर्ड में आपके क्या-क्या जांच लिए जाएंगे शरीर के, आपकी आई साइज क्या होगी, आपकी टोटल आपको ए टू जेड जानकारी आपको दी जाएगी इस वीडियो के माध्यम से, ताकि आप मेडिकल की भी पूरी तरह से तैयारी कर लें, क्योंकि इसमें बहुत कम समय दी जाती है, आपको ज्वाइनिंग तुरंत करवा दी जाएगी आपकी। तो इस वीडियो में लगातार बने रहें, क्योंकि मैंने इसके बारे में मैं पूरी तरह से आपको एकदम बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सटीक जानकारी प्रोवाइड करूंगा आपकी क्या रहने वाली है। आपको सबसे ज़रूरी बात ये होती है कि सबसे पहले गलती तो वहाँ पे कर देते हैं जब आप फॉर्म भरते हैं। फॉर्म भरने में कई कैंडिडेट का शॉर्ट लिस्टेड तो आप कई कैंडिडेट का फर्स्ट स्टेज जो आपका सी बी टी टू होगा वहाँ से ही आप बाहर हो जाएंगे, क्योंकि आपने वो गलती अगर कर दिया फॉर्म भरने में तो आप तो पहले ही बाहर हो जाओगे, आप ये नेक्स्ट स्टेप तो पहुँचने की दूर की बात है। उसके बाद तो कई तो आपकी जो, जो फर्स्ट एग्ज़ाम होते हैं सी बी टी टू का, इसमें वहाँ पे आ, वहाँ पे सब वहाँ पे भी कुछ गलती कर देते हैं, उनसे भी बाहर होते हैं। उसके बाद बात करते हैं उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड की, उसके बाद आपका फिर से एक रिटर्न एग्ज़ाम ली जाएगी, आपका जो आपको ओ एम आर वगैरह पे आपकी रिटर्न एग्ज़ाम होगी, आपको लिख मतलब लिखना लिखने वाला आपका पेपर होगा। उसके बाद आपकी जो मेडिकल स्टैंडर्ड होगी, आपकी फुल मेडिकल डिटेल्स, आपकी पूरी बॉडी की जांच ली जाएगी, उसमें से आपका क्या-क्या चेक होगा, आपको पूरी जानकारी मेडि-, मिलेगी मेडिकल की। कई, कई बच्चे होते हैं कि इतना म-, दूर इतने मेहनत से वहाँ तक पहुँचते हैं और मेडिकल के बारे में उनको अच्छे नॉलेज नहीं होने की वजह से वो मेडिकल से ही बाहर हो जाते हैं, बिल्कुल बाहर होते हैं एकदम। तो वो सारी जानकारी आपको मेडिकल की मिलेगी। तो अगर आप मेरे चैनल पे आ गए हो तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको एकदम फुल सटीक जानकारी मिलेगी ताकि आप, आप इसमें सिलेक्शन ले पाओगे और उसके बाद आप एक अग्निवीर योद्धा बनोगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको इससे रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है, आपके मन में किसी भी प्रकार का डाउट चल रहा है अग्निवीर के माध्यम से, अग्निवीर वैकेंसी के रिगार्डिंग, तो आप हमें डायरेक्टली आप हमें मेल कर सकते हो, आप हम नंबर भी प्रोवाइड करते हैं, आप हमें पर्सनली व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हो, आप किसी भी अदर जानकारी के लिए आप हमें कॉल वगैरह भी करके पूछ सकते हो। आपको इनसे रिलेटेड आपका डॉक्यूमेंट रिगार्डिंग भी कुछ भी ए टू जेड जानकारी आपको प्राप्त करनी हो, वैसे मैं वीडियो में ही सारी जानकारी प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आप कुछ रह जाती है जानकारी मेरे द्वारा तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे join INDIAN Navy Agniveer S S R M R दो हज़ार तेईस बैच, ये आपका दो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री इससे पहले एक बैच का हो चुका है। उसमें आप बहुत सारे बच्चे कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे और मैंने उससे सारी रिव्यू भी ली है, तो आपको पूरी जानकारी उसमें दी जाएगी। वो बच्चे अभी अभी उसकी मेरिट मेरिट भी लग चुकी है, ज्वाइनिंग शायद नहीं करवाया गया उसे अभी, तो वो सारी आपको डिटेल्स मैं आपको पूरी जानकारी प्रोवाइड करूँगा कि उसका क्या कैसे कैसे मेडिकल हुआ, उसका सारा जानकारी मैं ए टू जेड आपको डिटेल्स में जानकारी दूँगा, तो आप लास्ट तक वीडियो तो देखें। उसके बाद अब चलिए हम बात करते हैं नीचे। आप देख सकते हो यहाँ पे आप फॉर्म आप भर सकते हो, आपका जो अप्लाई स्टार्ट डेट है आप आठ देख सकते हो यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट आपका एट दिसंबर से आप फॉर्म आप फटाफट भर सकते हो। आपकी जो लास्ट डेट रहने वाली है, आपका जो लास्ट डेट होगा यहाँ पे आपका सत्रह सितंबर को आपका लास्ट डेट हो जाएगा फॉर्म भरने का। तो फटाफट आठ दिसंबर से आप फटाफट फॉर्म को भर लें। आपकी जो फीस रहने वाली है इसमें, तो आपकी जो ओबीसी कैंडिडेट है तो आपको फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ फ़ी लगने वाली है। अगर आप एस सी एस टी वगैरह हैं तो उनके लिए भी आपकी सेम फ़ी होगी आपकी फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। उसके बाद आपका जो पेमेंट मोड होगा तो आप किसी भी एटीएम वगैरह से आप पेमेंट कर सकते हो ऑनलाइन मोड में। चलिए हम नेक्स्ट बात करते हैं आपका आगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि एस एस आर जो होगी उनके लिए आपका फोर्टीन हंड्रेड सीट रिजर्व है, जिसमें कि आपकी मेल जो है, जो पुरुष होंगे उसके लिए आपका ग्यारह सौ बीस पोस्ट है। अगर आप महिलाएँ हैं, लड़की हैं तो उसके लिए आपका टू हंड्रेड एटी पोस्ट है। उसके बाद जो एम आर होगी जो कि टेंथ लेवल पे होगी तो उसके लिए आपका हंड्रेड पोस्ट होगी अप्रॉक्स, हाँ हंड्रेड पोस्ट है आपके लिए उसके लिए। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो S S S S R Agniveer होगी उसके लिए आपको ट्वेल्थ पास होना होना ज़रूरी है। उसमें कि आपके मैथ फिजिक्स मैथ फिजिक्स अभी तो ऑन फ्लोविंग सब्जेक्ट, अगर आपने केमिस्ट्री बायो और कंप्यूटर वगैरह किसी से भी अगर आपने ट्वेल्थ कर रखी है तो आप इसके लिए बिल्कुल एलिजिबल है। उसके बाद अगर आप टेंथ हैं किसी भी एनी स्टेट वगैरह सब किसी भी बोर्ड से अगर आपने टेंथ टेंथ पास आउट कर रखी है तो आप इसके लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं। चलिए हम नेक्स्ट बात करते हैं आगे क्या। इसके बाद हम बात करते हैं आपकी जो फिजिकल स्टैंडर्ड रहने वाली है। आपकी जो एसएसआर और एमआर की जो फिजिकल स्टैंडर्ड होगी वो आपकी जो मेल की होगी, आपकी जो जो मेल होंगे उसके लिए लड़के की हाइट आपकी ली जाएगी one five seven one one hundred fifty seven centimetres. उसके बाद अगर आपकी फीमेल की बात करें तो इसकी हाइट ली जाएगी वन एक सौ बावन सेंटीमीटर। अब यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद आपको रनिंग की बात करें तो आपकी जो रनिंग ली जाएगी सोलह सॉरी यहाँ पे सोलह सौ मीटर का है या फिर आपकी वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर। तो सोलह सौ मीटर आपकी रनिंग साढ़े छः मिनट में आपको क्वालिफाई करनी है, तो जो कि बहुत आसान है, आप कर सकते हो ईजिली। उसके बाद अगर आप लड़की हैं तो उसके लिए आपकी जो 1.6 किलोमीटर आपको एक्स्ट्रा समय मिलने वाला, आपका डेढ़ मिनट एक्स्ट्रा समय मिलेगा आपको, आप आसानी से क्वालिफाई कर जाएँगी। उसके बाद अगर हम बात करें कि आपको जो पुशअप आपके उठक बैठक कितनी बार करवाई जाएगी, तो आपको 20 टाइम्स मतलब आपको 20 बार उठक बैठक लगाने हैं। अगर आप फीमेल हैं तो उसके लिए आपको पंद्रह बार पंद्रह बार उठ उठक बैठक लगानी है। उसके बाद अगर आप पुशअप जो है, अगर आप मेल हैं तो आपके लिए बारह टाइम बारह बार पुशअप लगाना होगा। अगर आप अगर आप फीमेल हैं तो उसके लिए पुशअप की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप अगर आप सिटअप्स है ना, बैंड नी नॉकनी जो होते हैं, और उसके बाद उसके लड़कियों के लिए जो दस टाइम्स यूज लगानी होगी। उसके बाद हम चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। आ, आपकी जो मंथली पैकेज, सबसे बड़ी बात यहाँ पे आपकी जो वो आप सैलरी प्रोवाइड कर दी जाएगी, आपका जो आपको इन हैंड फर्स्ट ईयर्स आपको in hand twenty one thousand मिलेगी, आपको जो सेकेंड ईयर होगी आपकी जो twenty three thousand one hundred मिलेगी। उसके बाद थर्ड ईयर आपकी twenty five thousand five hundred eighty rupees दी प्रोवाइड करेगी। उसके बाद आपका four thousand sorry four years आपकी आपकी salary twenty eight thousand approx हो जाएगी। उसके बाद हम ये आपका जो फोर इयर्स का जॉब रहने वाला है आपका, और आफ्टर जॉब के बाद आपको करीब इतना का पैकेज आपको वहाँ पे अप्रॉक्स मिनिमम वहाँ पे वो ऐड करके रखे हैं फाइव लैक्स। उसके बाद हम नेक्स्ट की बात करें आपकी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये तो वही होगी आपकी। और उसके बाद उसके बाद हम बात करें कि आफ्टर आपकी ट्रेनिंग में आपकी इंश्योरेंस कवर की जाएगी। जब आप यहाँ पर देख सकते हो कि लाइफ इंश्योरेंस कवर आपकी भी होगी। आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे उन्होंने कर रखा है Agniveer will be provide और नॉन, आपकी जो इंश्योरेंस कवर होगी वो करीब यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे forty eight forty eight lakh की आपकी इंश्योरेंस कवर की जाएगी। इसमें आपको डेथ, उसके बाद डेथ का जो इंश्योरेंस कवर है आपकी फोर्टी एट लाख की आपकी जो इंश्योरेंस कवर है वो है यहाँ पे। उसके बाद उसके बाद डिसेबिलिटी मतलब अगर आपने कुछ हाथ वगैरह पर ये सब वो सब कुछ छोटे मोटे अंग डैमेज हो जाते हैं आपके, तो आपको यहाँ पे देख सकते हो उस अनुसार से आपकी वो डैमेज के अनुसार से आपको परसेंट में प्रोवाइड करेंगे फिफ्टीन लाख वगैरह अप्रॉक्स कुछ इतने रुपये आपको प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट की बात करें, उसके बाद आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, आपका जो MR होगा उसके लिए मैं बात कर रहा हूँ कि MR की जो सिलेक्शन प्रोसेस होगी उसकी क्या हो, क्या उनका लिए क्या आप देख सकते हो। यहाँ पे आपकी जो फर्स्ट में होगा आपका जो यहाँ पे अग्निवीर MR के लिए है batch will be include three stage, आपको तीन स्टेज से गुजरना पड़ेगा। फर्स्ट टाइम आपको जो शॉर्ट लिस्टिंग होगी आपकी जो शॉर्ट लिस्टेड करेंगे कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जामिनेशन आपको दे से गुजर प्रक्रिया से गुजरना है। उसके बाद सेकंड आपको रिटर्न रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, फिर आपकी PFT and medical examination होगा, उसके बाद आपकी फाइनल रिक्रूटमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद आपका फिर फाइनल मेडिकल एग्जाम होगा। पहले आपको कंप्यूटर टेस्ट देना है, फिर आपकी आपकी रिटर्न एग्जाम ली जाएगी, आपको वहाँ पे रिटर्न एग्जाम होगी, मैं बता दूंगा आपको कौन सा कहाँ पे कहाँ पे आपकी रिटर्न एग्जाम होगी।
तो आपको पहले तो लोकल, आप जहाँ जिस स्टेट से बिलोंग कर रहे हो आपकी लोकल डिस्ट्रिक्ट में ही आपको कंप्यूटर एग्जाम प्रोवाइड कर दी जाएगी, वहाँ पे आपका सेंटर होगा, वहाँ पे आपका फिफ्टी क्वेश्चन का एग्जाम होगा। जब आप उसको क्वालिफाई कर जाओगे उसके बाद आपकी जो सेकंड होगी, उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा, वो आपको वहाँ पे ही जाके देना होगा। आपको मैं बता दूंगा कहाँ पे जाके देना है आपको। उसके बाद आपकी मेडिकल जो उसके आप उसमें जो शॉर्ट लिस्टेड हो जाओगे तो फिर आपको मेडिकल देना है। उसके बाद हम यहाँ पे बात करते हैं, देखो यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड है कि all India computer based examination जो आपको ली जाएगी, वहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड करने के बाद आपका ही नेक्स्ट स्टेज के लिए आप क्वालिफाई कर, कर पाओगे। उसके बाद आपका वहाँ पे आप देखो यहाँ पे इन्होंने नोट में मेंशन में डाल रखा है in case in case of candidate है ना scoring similar cut off marks in computer based examination the candidate with higher percentage in the qualify examination tenth will be selected for the stage two है ना सेक्शन पर। देखिए इन्होंने कहा है कि अगर आपने दो लड़के किसी सेम मार्क्स ले आए, अगर आपने कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम में जो आपको फर्स्ट पचास नंबर पचास क्वेश्चन का आपका जो होगा C B T two sorry C B T, तो अगर आपने कोई सी दो लड़के का एग्जाम सेम हो गया तो उसमें आपको वो देखा जाएगा कि आपने टेंथ में कितना ना कितना नंबर ला रखा है। अगर आपने वो टेंथ में अगर आपसे ज़्यादा नंबर ला रखा तो उसका शॉर्ट लिस्टेड में आएगा। अगर आप उसे उससे ज़्यादा ला रखे हैं आपने तो आपका ही शॉर्ट लिस्टेड होगा। तो यहाँ पे ये है बात कही है। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं आपका आपका सिलेक्शन प्रोसेस को। तो मैंने बता दिया था कि आपकी जो सिलेक्शन प्रोसेस होगी वो आपकी जो तीन स्टेज से आपको गुजरना पड़ेगा, सी बी टी टू, उसके बाद रिटन एग्जामिनेशन, पी एफ टी, उसके बाद मेडिकल। तो आपका जो मेडिकल होगा उसके बाद आपको ये इनके तो गुजरना ही पड़ेगा। उसके बाद हम बात करते हैं आगे यहाँ पे आपकी जो मिनिमम हाइट स्टैंडर्ड वगैरह है ये आपकी 157, आपकी फीमेल की इतना होगा। अब बात करते हैं यहाँ पे मेन को जो कि वहाँ पे आपको जो मेडिकल होगा वहाँ पे आपको जो देखे जाएंगे टैटूज़। यहाँ पे अगर आपने पहले ही टैटू करवा रखे हैं तो आपकी जो परमानेंट, यहाँ पे देख सकते हो permanent body tattoos are only permitted to entire face of, है ना। मैं बता दूं इसका क्या रीज़न होता है। जब आप मेडिकल देने जाओगे तो वहाँ पे क्या होता है कि अगर आपके आपकी जो आपने बॉडी में कहीं भी टैटू बना रखा है तो अगर आपकी वैसे वैसे जगह पे आपने टैटू है जो कि परमानेंट टैटू है बट वैसे जगह पे है और कुछ उसकी साइजेस होती है, अगर आपकी उस अगर एक इंची से कम साइजेस के हैं और वैसे जगह पे हैं जो कि कपड़े पहनने के बाद आपको दिखे नहीं जाते हैं टैटू तो चल जाएंगे। लेकिन आपके जो यहाँ पे देख सकते हो बैक पीठ वगैरह पे है तो साइड ऑफ हैंड मतलब कुछ ऐसे जगह पे है जो कि चल जाएंगे। लेकिन हाँ ऑन ऐसे एरिया पे हैं, बॉडी के उस पार्ट्स पे हैं जो कि आपको बिल्कुल दिख रहे हैं, जैसे कि हैंड में कहीं भी हो, आप पीटी करने वक्त आपका जो भी टैटू वगैरह है, अगर आपका साइज में बड़ा है, कुछ ऐसे जगह पे है जो कि आपका डायरेक्टली दिख रहा है, बिन आ, आप कपड़े भी पहने तो आपको डायरेक्ट दिख रहे हैं टैटू पर, हाथ में कहीं भी हो टैटू, बॉडी में, बॉडी का आपको बाजू से नीचे आपका कहीं भी टैटू है, आपका हाथ में भी कहीं आपने बनवा रखी है, थोड़े बड़े टैटू हैं आपको दिख रहे हैं, तो आप वहाँ पे ही डिसक्वालीफाई कर दिए जाओगे अगर आपको टैटू हैं वैसे तो। तो अगर आपके पास टैटू तो आप मिटा लें, अगर आप वैसा है तो आप छोटा टैटू है तो आप मिटा लें, कोई ऐसे ऐसे हाथ पे हैं दिखने आपको बराबर दिख रहे हैं वो टैटू तो आप मिटवा लें वो, अगर आपको वैसा है तो आप मिटवा सकते हैं अगर कोई इसमें जाना है तो। आप यहाँ पे देख सकते हो कि उसके बाद the candidate must be good physical mental health, आपकी जो फिजिकल मेंटल हेल्थ होगी वो अच्छी, बिल्कुल अच्छी होनी चाहिए, फ्री फ्रॉम एनी डिजीज या डिसेबिलिटी, मतलब उसे कोई भी प्रकार का उसमें वो नहीं होना चाहिए, कोई भी बीमारी से नहीं जूझा हुआ होना चाहिए वगैरह, सब बिल्कुल फ्रेश कैंडिडेट वगैरह होना चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं आगे, तो नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे नोट में मेंशन कर रखा है कि candidate are advise to get their ears clean for wax. तो अगर आपके कानों में किसी भी प्रकार का गंदगी है तो आप मेडिकल के टाइम पहले ही आप उसे क्लीन करवा लें, ना तो आपको मेडिकल से बाहर कर दिया जा सकता है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो and and tartar remove from teeth prior for medical examination. तो अगर आपके दांतों में कुछ टार्टर वगैरह हैं, अगर आपके मसूड़े फूले वगैरह हैं, आपके दांत क्लीन अच्छे से नहीं है, तो वो बिल्कुल एकदम साफ़ कर लें, क्योंकि आपकी जो आँख और कानों की जांच की जाएगी, आपकी जो दांतों की जांच की जाएगी, तो दांतों में बिल्कुल भी पीलेपन नहीं होना चाहिए, टार्टर वगैरह नहीं होना चाहिए, बिल्कुल एकदम दांत क्लीन होनी चाहिए और दांत टेढ़े वेढ़े नहीं होनी चाहिए उतने। और उसके बाद अगर आपके कान बिल्कुल साफ़ होने चाहिए, का, कानों का बिल्कुल क्लीन तरीके से आप साफ़ करवा लें। उसके बाद आपकी वो नौकनी का प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, नौकनी बिल्कुल आप पैरों के हटाने के बाद वो नौकनी क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद आपके बॉडी में जितने भी हेयर वगैरह उसे बिल्कुल रिमूव करके जाएँ और, और, और उसके बाद आप बिल्कुल क्लीन होके जाएँ ताकि आपको उनको डॉक्टर को चेक करने में किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं आपका जो आपकी आई साइज़ है आपकी, आप देख सकते हो कि बेटर आई आपकी जो है आपका सिक्स बाई सिक्स होगी तो आपको बिल्कुल गुड दिए जाएंगे उसमें मार्क्स। आपका जो थोड़ी गड़बड़ होगी आपकी जो चलेगी सिक्स बाई नाइन होगी, वो आपकी विथ ग्लासेस होगी आपकी, अगर आपने चश्मे पहन रखे हैं तो आपकी सिक्स बाई सिक्स बेटर में ली जाएगी। और बाद उसके बाद नॉर्मल आपकी जो वो, वो होगी आपकी जो सिक्स बाई सिक्स होगी। उसके बाद आपकी जो ट्रेनिंग की बात करें, जो आपकी ज्वाइनिंग के बाद आफ्टर ट्रेनिंग दी जाएगी तो वो आपकी ट्रेनिंग होगी कहाँ पे, कोर्स विल बी आपकी जो ली जाएगी आपको तो चिल्का लेक आपकी उड़ीसा में आपकी ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। उसके बाद चलिए थोड़ी सिलेबस की बात करें तो यहाँ पर देखते हैं तो सिलेबस जो है आपकी जो फिफ्टी मार्क्स की आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपकी फर्स्ट सी बी टी वन में, प्रत्येक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा। आपकी जो बाइलिंगुअल में आपको हिंदी इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में आपको मिल जाएंगे क्वेश्चन। उसके बाद आप देख सकते हो जो फर्स्ट स्टेज का आप जो एग्जाम दोगे उसमें आपकी जो होगी आपकी साइंस और मैथ की पोर्शन होगी। उसके बाद आपका general awareness and general knowledge की क्वेश्चन रहेगी। आपका टोटल मिला के करीब दस दस क्वेश्चन की आपकी पचास क्वेश्चन होगी, उसमें आप क्वालिफाई कर जाओगे तो उसकी आप उसके बाद आप देख सकते हो duration of exam will be thirty minutes, आपको तीस मिनट का समय दिया जाएगा। उसमें आपकी जो स्टैंडर्ड होगी एग्जाम की वो standard of question paper will be that tenth syllabus, आपकी जो दसवीं का सिलेबस है उसी से आपके सारे फिफ्टी क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। आप जो भी इसमें क्वालिफाई कर, करने के बाद ही आपको सी बी टी आपकी जो रिटन टेस्ट है उसके लिए बुलाया जाएगा। जब रिटन टेस्ट में शॉर्ट लिस्टेड हो जाने के बाद ही आपको आपकी जो फाइनल होगी वो आपकी लगेगी। आपको बात की बात नेगेटिव मार्किंग की, तो नेगेटिव मार्किंग आपको लगने वाली है। आपको देख रहे हो तो penalty for the wrong questions, अगर आपने रॉन्ग क्वेश्चन किया है तो चार रॉन्ग क्वेश्चन पे आपके एक नंबर काटे जाएंगे। वहाँ पे देख सकते हो जीरो पॉइंट टू फाइव की आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है वो आपको लगने वाली है। तो और सारी जानकारी तो मैंने वीडियो में बता दी है, तो और कुछ छूट गई है अगर आपसे कुछ जानकारी पूछना है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं किसी भी प्रकार के इन्फॉर्मेशन के लिए। उसके बाद जो मेरिट लिस्ट बनने वाली है आप देख सकते हो, थोड़ी मेरिट लिस्ट में आप देख सकते हो merit list will be prepared based on performance of stage two. तो आपकी जो मेरिट बनने वाली जो आप पचास नंबर को जो फर्स्ट स्टेज का दोगे फिफ्टी मार्क्स का, तो आपकी जो पचास क्वेश्चन की जो first time C B T one होगी तो इससे आपका मेरिट नहीं बनने वाला है। आपकी जो मेरिट बनेगी जो इसके बाद वाला जो एग्जाम होगा आपका रिटन टेस्ट, आपका जो रिटन टेस्ट होगा वो आपकी जो होगी स्टेज टू, आपका जो स्टेज टू होगा इसमें आपका परफॉर्मेंस जांचा जाएगा कि आपने कितना स्कोर गेन किया है, उसके अनुसार से आपकी जो मेरिट लगेगी। उसके बाद इसमें वो भी देखे जाएंगे कि आपका फिजिकल स्टैंडर्ड में क्या फिटनेस मिला है, आपकी जो आँख में कितने कितने आपकी ए मिले हैं, गुड मिले हैं, क्या मिले हैं, आपको बेटर मिले हैं, तो वो सब आपको मेडिकल में भी कुछ देखे जाएंगे। मेडिकल मिला के ही आपको फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। तो उसके बाद अब अगर किसी जानकारी छूट गया तो आप प्लीज़ हमें कमेंट ज़रूर करें। अगर आपको और किसी जानकारी को इसके रिगार्डिंग चाहिए तो आप अच्छे से तैयारी करें, और भी किसी भी प्रकार का इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट करें, मैं इसके रिगार्डिंग वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा आप लोगों के लिए। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।